Hello student, I am Bhuneshwari Sahu, assistant professor in Bharati college Durg. ठीक है, डिप्लोमा सिक्स एम के आज आ, हमारे जो ED सब्जेक्ट है उसके वीडियो लेक्चर का टॉपिक है परियोजना प्रतिवेदन के अंतर्लेखों का विवरण कीजिए। ठीक है, अंतर्लेखों मतलब उससे रिलेटेड क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या क्या लेख होते हैं, उससे हाँ, उसका हम विवरण बताएंगे। ठीक है, परियोजना मतलब क्या होता है, किसी चीज़ के बारे में हमें योजना करना, योजना करना मतलब कि प्लानिंग करना एक तरीके से। ओके, सबसे पहला होता है परियोजना का परिचय। परियोजना का परिचय मतलब क्या होता है, इंट्रोडक्शन टू प्रोडक्ट। ठीक है, जैसे कि हम किसी भी प्रोडक्ट को ख़रीद रहे हैं, बेच रहे हैं या बना रहे हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसके बारे में पहले जानना पड़ेगा। आइए देखते हैं क्या बोलता है पॉइंट। परियोजना प्रतिवेदन में सर्वप्रथम परियोजना का परिचय लिखा जाता है। इसमें उद्योग का नाम, उद्यमी की योग्यता, अनुभव आदि का क्या किया रहता है, उल्लेख किया जाता है। ठीक है, उसका मतलब बोलने का मतलब क्या होता है, प्रतिवेदन में सर्वप्रथम क्या होता है, जो भी उसका परियोजना है उसका क्या कहते हैं, पहले इंट्रोडक्शन लिया जाता है, परिचय लिया जाता है। ठीक है, और उसमें क्या होता है, उद्योग का जो नाम होता है या उसकी जो भी योग्यता है, ठीक है, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एक्सपीरियंस है, सारी चीज़ों का क्या किया जाता है, उसमें उसका उल्लेख लिया जाता है। ठीक, उसके बाद सेकंड चीज़ आता है पोजीशन ऑफ अ मार्केट, बाजार की स्थिति। बाजार की स्थिति मतलब बाजार सर्वेक्षण के आधार पर इसमें वस्तु बाजार में मांग व पूर्ति का विवरण किया जाता है, बोल रहा है। ठीक है, मांग व विवरण का पूर्ति मतलब बाजार में पहले वो क्या करेगा, सर्च करेगा कि उस मटेरियल का क्या है, क्या दाम चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग वो क्या करता है, कितना मांग है, उसके हिसाब से क्या करता है, वो पूर्ति का विवरण करता है। ठीक है, जितना पूर्ति है, मान लो अगर मार्केट में क्या है, बहुत कम है, तो वो क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू को क्या करने करने की कोशिश करेगा, बेचने की कोशिश करेगा। ठीक है, थर्ड पॉइंट है वस्तु का उत्पादन न बिक्री, sales and production of article. ठीक है, प्रतिवेदन में वस्तु का बाजार की स्थिति को ध्यान में रखकर वस्तु के उत्पादन की मात्रा और उसकी बिक्री मूल्य का उल्लेख किया जाता है। क्या बोल रहा है, प्रतिवेदन में जब हम वस्तु के बाजार की स्थिति को क्या करता है, वो ध्यान में रखता है और वस्तु के उत्पादन की जो भी मात्रा होती है और उसकी बिक्री मूल्य को क्या करता है, ध्यान में रखता है। <clears throat> बाजार की स्थिति मतलब प्रोडक्शन ऑफ आर्टिकल मतलब बाजार में कैसा उसका आ, है, वेटेज कितना है, है ना, उत्पादन की मात्रा कितनी। अब मान लो हम बाजार में जा रहे हैं, ठीक है, जैसे हमें कोई चीज़ इजली नहीं मिल पाती, तो हम क्या करेंगे, उस चीज़ को क्या करेंगे, देखेंगे, एनालिसिस करेंगे। उसके बाद हम क्या करें, हाँ ये चीज़ अवेलेबल नहीं हो पा रही है, हमें हो हमें इसे ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में क्या करने का है, अवेलेबल करने का है। हम ये सोच के क्या करेंगे, उसे मार्केट में उपलब्ध कराएँगे, ठीक है। उसके बाद आता है नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है कच्चे माल की आवश्यकता, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या होता है, कच्चे माल की आवश्यकता, रिक्वायरमेंट ऑफ मटेरियल्स, ठीक है, रॉ मटेरियल्स। तो क्या क्या चीज़ें आएँगी इसमें, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, कच्चे माल मतलब कितने कच्चे माल की हमको ज़रूरत पड़ेगी और उसकी कुल कीमत क्या होगी, इसका विवरण लिखा जाता है, ठीक है। मतलब जैसे क्या होता है, एक अच्छा एग्जांपल मैं आपको देती हूँ, जैसे हम घर का एग्जांपल, ठीक। हम घर में क्या है, हम कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे हैं, ठीक। हमने सब्जी, एक घर चलाते हैं तो क्या होता है, हमको घर में सभी चीज़ों की ज़रूरत होती है, सब्जी की ज़रूरत होती है एंड जो भी राशन मटेरियल होता है सबकी ज़रूरत होती है। तो हम क्या करते हैं, देखते हैं किस चीज़ की हमको और ज़रूरत है, हमें और ये चीज़ें हमारे घर में अवेलेबल होना चाहिए या नहीं है, तो हमें वो सारी चीज़ें लाना है, ठीक है। उसका हम एक विवरण लिखते हैं, एक हम क्या बनाते हैं, एक पर्ची में हम क्या करते हैं उसको पूरा नोट करते हैं, हाँ ये ये चीज़ें नहीं है, हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है करके। तो वैसे ही क्या करते हैं, जब रिक्वायरमेंट होता है रॉ मटेरियल्स की, तो उसके लिए भी हम ये यही प्रोसीजर क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है मशीन व उपकरणों का विवरण। मशीन व उपकरणों का विवरण मतलब क्या है, उद्योग में लगने वाली जो भी मशीन है या उपकरणों के जो नाम है या उनका मूल्य आदि का ब्यौरा pariyojna प्रपत्र में दिया जाता है, ठीक है। मतलब क्या बोल रहा है, उद्योग में जो भी लगने वाले मशीन्स हैं, हम क्या क्या मशीन्स यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, उपकरणों के जो भी नाम है, क्या क्या नाम है, उसका मूल्य क्या है, जो भी चीज़ें होती सारी चीज़ों का क्या किया जाता है, ब्यौरा जो रहता है वो pariyojna प्रपत्र में दिया जाता है। मतलब एक लेटर हेड बना के या जैसा भी उसको बना के क्या किया जाता है, दिया जाता है, ठीक। उसके बाद होता है निर्माण प्रक्रिया। निर्माण प्रक्रिया में क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसिंग। मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसिंग में वस्तु निर्माण प्रक्रिया का संक्षिप्त विवरण pariyojna प्रतिवेदन में देने से निर्माण के समय मार्ग निर्देशन प्राप्त होते हैं, ठीक। मतलब निर्माण प्रक्रिया मतलब क्या बोला, प्रतिवेदन, जिस चीज़ की कमी होगी, जो चीज़ नहीं होगा, अवेलेबल नहीं होगा, उसके लिए वो क्या करेगा, मार्गदर्शक देगा कि हाँ आप ऐसा करिए, इसको ऐसा बनाइए, इसको ये कीजिए। तो ऐसा क्या करता है, वो पूरा काम करने की कोशिश करता है, ठीक है। अब उसके बाद होता है उपयोगी सेवाएँ। उपयोगी सेवाएँ में क्या क्या चीज़ें होती हैं, परियोजना प्रतिवेदन में क्या होता है, इस बात का संक्षिप्त में उल्लेख करना भी क्या होता है, ज़रूरी होता है, ठीक है। संक्षिप्त में उल्लेख मतलब क्या क्या चीज़ें, उपयोगी चीज़ों की हमें सेवाएँ, जैसे कि रहता है ना कि मार्केट में या गवर्नमेंट क्या करता है कि लोगों को किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और हमें मार्केट में उसी चीज़ को अवेलेबल कराना है, है ना, तो वो सारी चीज़ें हमें क्या कर, किया जाता है, प्रोवाइड किया जाता है। तो वैसे ही क्या होता है, pariyojna प्रतिवेदन में इस बात का संक्षिप्त उल्लेख करना ज़रूरी होता है कि उद्योग के लिए उपयोगी सेवाएँ, ठीक है। अब मान लो एक फैक्ट्री आपने ओपन किया है तो उस फैक्ट्री को चलाने के लिए क्या होना ज़रूरी है, क्या क्या चीज़ें वहाँ रिक्वायरमेंट है है ना, वो सारी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा, कितनी मात्रा में चाहिए, उसकी आपूर्ति के कौन कौन से स्रोत होने चाहिए, ये सारा चीज़ों क्या क्या करता है, ध्यान ध्यान में रखता है, ठीक है। उसके बाद क्या चीज़ें होती हैं, फिर ये ये सारा मेरा टॉप, इतने सारी चीज़ों को हमको क्या करना पड़ता है, ध्यान देना पड़ता है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका भूमि व भवन का निर्माण। भूमि व भवन का निर्माण में क्या बोल रहा है, उद्योग के लिए आवश्यक भूमि। अब आपको क्या करना है, एक उद्योग चालू करना है तो उसके लिए क्या होना चाहिए, एक जगह का होना जरूरी है, भवन का क्षेत्रफल, उसके निर्माण में लगने वाली सामग्री की मात्रा, ठीक है। अब भवन, अब एक घर बन रहा है तो उसके लिए क्या क्या मटेरियल्स लग रहे हैं, वो सारा चीज़ों को क्या करना पड़ेगा, ध्यान में रखना जरूरी होता है, ठीक है। उनका मूल्य निर्माण आदि संक्षिप्त का क्या किया जाता है, उल्लेख किया जाता है। परियोजना मतलब किसी भी चीज़ की हमें योजना बनाना है, हम एक भवन निर्माण कर रहे हैं तो उस भवन निर्माण के लिए हमें क्या क्या चीज़ों को ध्यान में रखना है, ये सारी चीज़ों को क्या किया जाता है, इंक्लूड किया जाता है उसके अंदर, ठीक है। उसके बाद सेकंड नेक्स्ट पॉइंट होता है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है उद्योग स्थापित होने की अवधि। ये ये लाइन आपको समझ में आया, भूमि भूमि व भवन का निर्माण करना है तो हमको क्या क्या चीज़ें करने हैं, ठीक। जैसे हमको क्या करना रहता है, एक शॉप ओपन करना रहता है, ठीक। जैसे मैं एक अच्छा आपको एग्जांपल देती हूँ, अगर हमको एक मेडिकल शॉप ओपन करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जगह देखेंगे कहाँ पे है सूटेबल, कैसे है, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। ऐसा करके हम क्या करते हैं, उसको जाके पहले चेक करते हैं, ठीक है। फिर उस जगह को हम देखते हैं कैसा है, है या नहीं, निर्माण के लिए अच्छा है कि नहीं, सामग्री और उसका मूल्य कितना है, कहीं हमसे ज़्यादा मूल्य तो नहीं लग रहा है। ऐसा करके हम क्या करते हैं, पूरा उसे सब कुछ पता करते हैं, ठीक। उसके बाद क्या होता है, उद्योग स्थापित होने की अवधि। अवधि मतलब कितना टाइम लग रहा है उद्योग को आपको स्थापित करने के लिए, ठीक है। लगने वाला जो भी अवधि होता है, टाइम लग रहता है, उसका क्या करता है वो, उस टाइम का क्या करता है, उल्लेख कर निर्धारित वो टाइम एक मतलब टाइम बनाता है, ठीक। टाइम बनाना मतलब क्या होता है कि कितना टाइम खपने वाला है उसको बनाने में, है ना। पूरा एक रिकॉर्ड बना के रखता है कि मुझे इतने से इतने टाइम में क्या करने का है, उसको कंप्लीट करने का है, जो भी मुझे प्रोजेक्ट मिला है, ठीक। उसके बाद होता है नेक्स्ट पॉइंट होता है आपका उत्पादन लागत एवं लाभ। उसमें क्या होता है, फर्स्ट पॉइंट उत्पादन लागत में मजदूरों व कर्मचारियों का वेतन, भवन किराया, कच्चा माल, बिजली, स्टेशनरी, टेलीफोन आदि को सम्मिलित किया जाता है। क्या बोल रहा है, उत्पादन में क्या होता है, मजदूरों व कर्मचारियों का जो भी वेतन होता है, भवन किराया होता है, कच्चा माल होता है, या जो भी बिजली, पानी, अब उत्पादन के लिए क्या कर रहा है? अब मान लो जैसे उसने क्या किया, जैसे कहीं पे कंपनी खोल रहा है, ठीक है? अब वहाँ पे वो वर्कर्स को रखेगा तो वर्कर्स को फैसिलिटी भी तो प्रोवाइड करेगा ना, है ना? तो वो फैसिलिटी को कैसे प्रोवाइड करेगा वर्कर्स को? कैसे प्रोवाइड करेगा? अगर वो वहाँ पे काम करने के लिए बुला रहा है उन लोगों को तो उनके रहने की भी व्यवस्था करेगा। अब सिर्फ उसको एक घर बना के देने से तो नहीं होगा, है ना? सिर्फ घर बना के दे देगा तो वो रह जाएगा क्या? नहीं, उसको वो देने के साथ साथ क्या करेगा, उसको सारे मा कच्चा माल, है ना, जो भी मटेरियल्स, रॉ मटेरियल्स, बिजली की, पानी की, जो भी और टेलीफोन, स्टेशनरी, सारी चीज़ों की क्या करेगा वहाँ पे वो फैसिलिटी उसको प्रोवाइड करेगा, ठीक। सेकंड पॉइंट क्या बोलता है, वर्ष भर में होने वाले अनुमानित उत्पादन की कुल लागत को बिक्री में से घटाकर लाभ की गणना करता है, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, वर्ष भर में जो क्या करेगा, जो भी उत्पादन होगा, ठीक है, उसकी कुल लागत को क्या करेगा, बिक्री, जो भी बिक्री हुआ उसमें से घटाकर उसकी गणना करेगा। मतलब बोलने का क्या मतलब है, जैसे कि मैंने एक अच्छा एग्जांपल मैं आप लोगों को खेत का देती हूँ, ठीक है। जैसे कि मैंने एक खेत है मेरे पास और उस खेत पे मैंने क्या किया, मुझे उसमें पानी की मात मतलब पानी अच्छे से नहीं प्रोवाइड हो पा रहा था, तो मैंने उस खेत में क्या किया, अच्छी फैसिलिटी के लिए मैंने बोर वगैरह ये सब मैंने खुदवाया वहाँ पे, ठीक है। अब उस बोर को भी मुझे क्या क्या, बोर को लगवाने के लिए भी क्या मुझे वन लाख समथिंग समथिंग मुझे क्या आया, वहाँ का कॉस्ट आया। तो मैं उसको कैसे मैं उसको निकालूंगी, जब मैं उसमें क्या करूँगी, हम क्या करेंगे, उस पर मेहनत करेंगे, ठीक। मेहनत कैसे, जो भी मेरा काम, मैं बोर क्यों लगवाया, अच्छे से खेती करने के लिए, तो मैं उस खेती के जब जब हम खेती करेंगे तो उसमें अच्छी क्या होगी, फसल होगी, अच्छे दाम में क्या होंगे, मेरे फसल जो रहेंगे वो बिकेंगे, ठीक है। अब जैसे वो अच्छा, तो उसमें से जो भी प्रॉफिट होगा हमको, मान लो जैसे कि मैंने एक साल में अगर एक लाख का मैंने मुनाफा किया, मतलब एक से या नाइन्टी थाउजेंड का मेरे को फ़ायदा हुआ, तो मैं उसमें क्या करूँगी, अरे यार मैंने इतना पैसा लगाया था, मेरे को इतना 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 मिला, तो जो बोल रहे हैं ना कितना लाभ हुआ, ये सारा चीज़ों का वो क्या करेगा, कैलकुलेशन करेगा कि कितना उसको प्रॉफिट हुआ, ठीक। तो ये होता है उत्पादन लागत एवं लाभ। तो इस टाइप से क्या होता है, आप लोगों को चीज़ों को रिलेट करके समझना है, क्या होता है, कैसे काम करता है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका नेक्स्ट पॉइंट है कर्ज अदा अदायगी। कर्ज अदायगी मतलब क्या होता है, उद्योग स्थापन के लिए कर्ज की अदायगी किस रूप में और कितने समय में की जाएगी, ठीक है। किस रूप में मतलब कैसे क्या किया जाएगा, ये सारी चीज़ों को क्या करना पड़ता है, ध्यान में रखना पड़ता है। उसके बाद बोल रहा है कंक्लूजन, लास्ट पॉइंट आपका आता है कंक्लूजन। कंक्लूजन मतलब क्या होता है, हमें अभी मैंने आप लोगों को इतने सारे जो स्टेप्स बताए उसका कंक्लूजन क्या निकलता है, निष्कर्ष क्या निकलता है, ठीक है। सबसे अंत में परियोजना विशेषज्ञ परियोजना का निष्कर्ष लिख कर बताते हैं। कैसे निष्कर्ष लिख कर बताते हैं कि मैंने ये ये सारी चीज़ों को क्या किया, अप्लाई किया, ठीक है, तो मुझे इससे ये फ़ायदा हुआ, ठीक। तो वो क्या करता है, सारे चीज़ों का ब्यौरा निकालता है। जैसे कि हम क्या करते हैं, जैसे एक अच्छा एग्जांपल आप लोगों को दे रही हूँ। हम क्या करते हैं, जैसे कि हमने एक मेडिकल शॉप ओपन कर लिया, ठीक है, अब हमारा शॉप ओपन हो गया, चलना वगैरह सब शुरू हो गया, ठीक है। तो लास्ट में हम बैठते हैं और क्या करते हैं, हम एक कंप्लीट हम वो निकालते हैं, ठीक है, हमने क्या क्या कितना कितना लगाया, कहाँ से क्या किया, कैसे किया, जो कंप्लीट एक चिट्ठा हम बनाते हैं। तो वो उससे क्या होता है, हाँ मैंने इतना लगाया तो मुझे इतना प्रॉफिट हुआ और मुझे और आगे क्या क्या करना है, ये सारी चीज़ें क्या होती है उसमें इंक्लूड होती है, ठीक है। परियोजना की स्थापना उस क्षेत्र से लगे क्या प्रभाव पड़ेंगे, कितना लाभ और कितना नुकसान होगा, ठीक है। और क्या चीज़ बोल रहा है, निष्कर्ष क्या निकालता है कि हाँ मैंने इतना किया तो मेरे को हाँ इतना लाभ हुआ, आगे क्या होगा, मतलब उसको सारा चीज़ों का वो क्या करता है, एक तरीके से क्या करता है, आकलन करता है, ठीक है। क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे किया जाता है। तो ये जो संपूर्ण जो तो ये जो संपूर्ण जो काम होता है वो किसके थ्रू होता है, ये सारे प्रोसीजर्स के थ्रू होता है, ठीक है। तो मैंने अभी जो आपको 12 से 13 पॉइंट जो मैंने बताया, कैसे हम इंट्रोडक्शन देते हैं प्रोडक्ट का, पोजीशन क्या होता है मार्केट में, सेल्स कैसे करते हैं हम किसी भी प्रोडक्ट का, ठीक है, और भूमि या भवन का निर्माण कैसे करते हैं, उद्योग को स्थापित किया विधि क्या होती है, लागत व लाभ कितना होता है हमको, ठीक है, कच्चे माल रिक्वायरमेंट ऑफ रॉ मटेरियल्स क्या क्या होते हैं, मशीन व उपकरणों का जो मैंने विवरण बताया, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसिंग बताया आप लोगों को क्या क्या उपयोगी सेवाएं, तो ये सारा जो पूरा कंप्लीट जो एक प्रोसीजर जो चलता है वो उसी को हम क्या बोलते हैं, परियोजना प्रतिवेदन के अंतर्लेखों का विवरण, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन पूछता है कि pariyojna प्रतिवेदन के अंतर्लेख प्रतिवेदन के अंतर्लेखों का विवरण दीजिए, तो आप ये सारे पॉइंट्स को क्या करेंगे, इंक्लूड करके आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। क्या होता है, कैसे होता है, कैसे काम करता है, ये सारा चीज़ आपको क्या करना पड़ेगा, एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। और इसमें से जैसे कि मैंने आप लोगों को बहुत सारी योजनाएँ के बारे में बताया है, तो वो सारे योजना के बारे में भी आप लोग पढ़ेंगे, कैसे होता है, क्या काम करता है, क्या क्या चीज़ें उसमें इंक्लूड होती है और क्या क्या चीज़ों को आपको देखना है उसमें, ठीक। तो बाकी के और हम कुछ इसमें इम्पोर्टेंट जो टर्म्स हैं, अभी तो मैंने परियोजना के बारे में बताया, और कुछ कुछ चीज़ें हैं वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के थ्रू हम लोग देखेंगे, ठीक है। इसको आप लोग अच्छे से करेंगे, जब मतलब एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बहुत अच्छे से इसको प्रिपेयर्ड करना है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है इस बार ये क्वेश्चन पूछे, तो आप इस क्वेश्चन के लिए प्रेफर करें। एंड इवन सिर्फ आपको ये सब्जेक्ट आपको सिर्फ पेपर में एग्ज़ाम में पास होने के लिए नहीं पढ़ना है। इवन कल के दिन आपको क्या करना है, अगर एक बिज़नेस करना है तो आप एक बिज़नेस के करने के लिए, ठीक है, आप स्टडी क्यों कर रहे हैं, पढ़ाई क्यों कर रहे हैं आप, आपको आगे अच्छे से किसी जॉब में करना है, आपको अपना करियर सेट करना है, जॉब करना है, ऐसा करके आप सोच के कर रहे हैं ना। तो कल के दिन आप क्या कर रहे हैं, आपको कोई एक इंडस्ट्री खोलनी है या कोई अपना खुद का बिजनेस ओपन करना है, ठीक, तो आप क्या करेंगे उसके लिए ये सारा प्रोसीजर अप्लाई कर सकते हैं। आपको पता रहेगा हाँ मैंने पढ़ा था, ये ये चीज़ें होती है, मैडम ने ये सारी चीज़ें बताई थी, तो मुझे ये सारे स्टेप्स फॉलो करने चाहिए, ठीक है। ऐसा करके आप क्या करेंगे, एक कंप्लीट आप बिजनेस के लिए अपने आप को प्रिपेयर्ड करेंगे, ठीक है। तो हमारा ये जो सब्जेक्ट है, इतनी सारी जो योजनाएं हैं, उसका पढ़ने का मेन मोटो यही है, ठीक। तो बाकी के जो और भी चीज़ें हैं वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के थ्रू पढ़ते हैं। आज का हमारा टॉपिक यहीं पे एंड होता है। Thank you class, thank you student.